सलाम भायों सलाम वेल्किम टू स्पोर्ट्स नियूज टुड़े कल का मैच में एक चीज बड़ी मज़ेदार हुई पाकिस्तान का और अफ्रीका के मैच में भी स्कोर 188 और चिन्नाई और दिली के भी मैच में स्कोर 188 अब आप कहेंगे भाई इतफाक हो सकता है लेकिन जो फ सर्च करना जानते हैं वो ये जरूर जानते हैं कि ये इतफाक नहीं है ऐसे इतफाक बार बार होते रहे हैं पहले भी के स्कोर एक ही दिन में तीन तीन टीमों के भी सेम निकले हुए है तो भाया फिर भी लोग कहते हैं कि भाई बैंच क्रिकिट साफ होता है क्लीन होता है औ लेकिन ICC ही अगर BCCI अगर क्रिकेट बोर्ड ही अगर इसलिए बनते हैं कि वो क्रिकेट की कोचिंग ना करें ना टॉर्नमेंट रिसाइड करें बलके वो ये करें कि मैच को फिक्स कैसे किया जाएगा स्क्रिप्ट क्या बनाया जाएगा कि फंटर कभी न जीच सकें तो बेसि ICC के अंडर सारे जो हैं वो यही काम करते हैं मैच के स्क्रिप्ट का कि वो कैसे बनाया जाए बराल हम चलते हैं आज अपनी एक और टीम की तरफ जी हाँ चार टीमों के मैं डाल चुका हूँ वीडियो अगर आपने नहीं देखी नहीं है तो आप जाके देख सकते हैं और द को WhatsApp में मिलेगी जो के निव लोग हैं जो नए फंटर हैं वो देख रहे हैं ऐसी मेरे पास चार साइटे हैं और चार की चार साइट्स इंडिया की टॉप लेवल की साइट्स हैं जिनका Global T20 क्रिकिट से लेके दुबई की क्रिकिट में और बड़े जगों के उपर इनकी अब एड़टाइजमेंट चलती हैं तो ये बेस्स साइट्स हैं जो के एक टाइम पे टोटल ही बैट फेर की लोगों ने बड़ी कापी बनाने की कोशिश की लेकिन लाखों साइटों में से ये चंद साइट्स बचीं क्योंके ये सबसे बेस्स थी और इनकी मेंटेनस लेवल हर चीज जो है वो हैकिंग प्रूफ थी तो आप यहां पे अकाउंट खुलवा सकते हैं अब जल्दी से चलते हैं अपनी अगली टीम की तरफ जो के है सनराइजर हैदराबाद सनराइजर हैदराबाद पिछले साल बुरा परफॉरमस देते देते फिर भी प्ले आफ्स में आर चोटा पॉकेट गरनेड जो है डेविड वार्नर इसका मुझे आज भी वो मैच याद है कि जब ये अकेला पूरे स्टेडियम में अपना बैड गुआ गुआ के उचल रहा था तो कहीं ऐसी बड़ी इनिंग हमें डेविड वार्नर से देखने को दुबारा मिल सकती है इस IP इस साल नहीं लगई जाएंगी लेकिन ये लड़का आपको कोई ना कोई सप्राइस पैकेज लाके देने वाला ज़रूर है मुझे जातक लगता है अभी शेक शर्मा हमें नदर आ रहे हैं और खलील एमद नदर आ रहे हैं उम्दा तरीन बॉलर और ये भी कोशिश कर रहे ह क्योंकि जैसा मैच आपने देखा दीपक चाहर और शर्दल ठाकर का तो बासिल थंपी और खलील एमद यहां पे अपनी जगा बनाने के लिए बेक करार फिर रहे हैं और कहीं न कहीं ये लड़के अच्छी परफॉर्मस देने वाले हैं फिर चलते हैं जानी बेर स्टो की त प्रफॉय हो या कोई भी हो जानी बेर स्टो खेलना जानते हैं और बॉलरों की दुलाई करना उनको कूटना मारना जानते हैं प्रेयाम गर्ज हमें आके नदर आ रहे हैं बासिल थंपी की हम बात कर चुके हैं गोस्वामी नदर आएंगे पिर हमें ये भी खेलते वे नदर आ सकते हमें जेसन होल्डर की गुड़ी चड़ी है और बड़ी ही जबरदस चड़ गई है तो कहीं न कहीं बहुत ही जबरदस बाइंग कहूंगा कैसे प्लेयर की कि जो कि एक बैट से भी अच्छा फिनिशर है और बॉलिंग भी अच्छी करा लेते हैं तो आल राउंडर प टीम में मेरा खाल दिली में भी थे ये अगर मैं घलत नहीं हूं तो अब एक और टीम में हमें सनराइजर में ये दिखने वाले हैं और केदार यादव जो हैं 35 साल की एज हो गई है लेकिन खेलते हुंदा है नो डाउट थोड़ा सा स्लोप लेयर है लेकिन एक दफ़ा बला अगर इनका रहा होजे चलने लग जए तो अगली टीम के लिए मुसीबत खड़ी कर देता है सिदात कॉल सिदात कॉल भी कहीं ना कहीं देख रहे होंगे कि मेरी क्या जगा इंडियन टीम है क्योंकि टी टून्टी वर्ल्ल कप सर पर है जो यहां पे परफॉर्मस देंगे व अबुवेश्वर कुमार और बुमरा के साथ दो तीन बॉलर और जाने है जो अवियसली टीम के अंदर बेशक वो बेंच पे बैटें लेकिन टी टून्टी वर्ल्ल कप में बैटना एक अजास की बात है अपने बचों को भी बताएंगे कि हम टी टून्टी वर्ल्ल कप में इंडियन टीम में थे फिर मुहमद नभी मुहमद नभी इस वक्त दुनिया की हर क्रिकिट के अंदर फ्रेंचाइस के अंदर नजर आ रहे हैं जैसे डैनियल क्रिस्टिन राश्यद खान वैसे ही मुहमद नभी नजर आ रहे हैं और मुझीब और एमान भी तो अगर हम देख अपसी दिख सकती है और मैं कहूंगा कि कहीं इनको मिस मत करे सनराइजर खिलाना चाहिए शबाज नतीम को नतरंजन गुड़ी चड़ी वी है इनकी और अगर ये परफॉर्मेंस देते रहे और अच्छा करते रहे तो कहीं न कहीं ये भी मलब के मैंने अपनी लाइफ में मेरा ख्याल है अगले दो सालों में वो अपने बॉलर से जाना जाएगा बुमरा की वज़ा से तो पहले ही बड़ा नाम हो चुका है इंडिया का लेकिन अब ये लड़के और जबरदस्त मनलब के बॉलिंग में नाम करने वाले है जैसे कहते हैं कि पाकिस्तान का बड़ा न है क्योंके पिछले दो आईपियल में कुछ खास परफॉरमस नहीं दे सके और इनकी एक बड़ी इच्छी आताता है जब मैच हारना उस अनराइजर ने तो ये बनावा मैच जो है मनीश पंडे कैश दे के चले जाएंगे आउट होके चले जाएंगे और उसके बार टीम धे ये राश्ड खान मला मुम्मन नभी मुझीब रहमान राश्ड खान कहने को तो मैं कहूंगा कि VVS कोच है इनके VVS कोच हैं इनके कही ना कहीं लेकिन टेवर बायलिस्स ये कोच हैं और बहुत ही उंदा सेलेक्शन हैं जो के टीम मैनेजमेंट ने की है तीनों ही अफगानी जो हैं अपनी टीम में धरली हैं मैं जो के पूरी दुनिया में करिकेट खेल रहे हैं और फार्म में चल रहे हैं जेसन रॉय को आई पिल निकलाएंगे हम लेकिन जेसन रॉय की ऐसी कमाल की पर्फॉर्मिंस हुई और दूसी तरह से मिचल मार्श विड्रॉ कर चुके तो जेसन रॉय की टिकेट बन गई और मैंने आपको बोला था इंडिया वर्सेज इंगलेंड की अंदर के घुसा बर्बूर निकालेंगे जेसन रॉय और अभी घुसा ठंडा नहीं हुआ जो एकस्पेक्टेशन इन से नहीं की जा रही थी यह IPL में आके बताने वाले हैं फिर विर्देमान सहा कही ना कही मैं कहूंगा कि यह लड़का बहुत जबर्दस्थ खेलना जानता है T20 क्रिकेट लेकिन धोनी गिलक्रेस्ट कुछ ऐसे मार्क बोचर कुछ ऐसे बड़े कीपर हिस्ट्री में गुदरे हैं जिनकी वज़ा से दूसरे जो हैं वो बड़े यार यह कमाल मरलब को बहुत ही उंदा टीम संदीब शर्मा भी हमें यहां पर नदर आ रहे हैं लेकिन उंदा टीम तब ही तक है जब तक रोई शर्मा का बल्ला नी चलता एक भी डिविलियर का बल्ला नी चलता जब इनके बल्ले चलते हैं तो दुनिया के उंदा तरीन भी टीम आप खिला ले, ये सिंगल हेंडली ले जाते हैं मैच, गिलन मैक्सफल वगेरा, क्रिस केल, पॉलार्ट, नाम बहुत हैं, विजे शंकर, चर्चा बहुत ही विजे शंकर की, लेकिन वैसी परफॉर्मेंस जो इन से एक्सपेक्ट की जा रही थी, मुझे देखने को नहीं म मल्लब के एक और स्पिनर यहां पे हमें दिख रहा है, और वो भी इंडियन फ्लेवर का, केन विलिमसन नदर आ रहे हैं, और कौन खिलेगा, कौन बार बैठेगा, यही देखना होगा, क्योंके पिछले साल जोनी बेर्स्टो को बठाया गया था, और फिर केन विलिमसन को अ जेसन रॉय वो हमारा क्रेज जो है, वो पूरा करने वाले हैं, तो यह भाया जो टीम है, इसकी अभी हम बैटिंग की तरफ चलते हैं, डेविड वारनर आवियसली ओपनर करने वाले हैं, तो एक इंटरनेशनल खिलाडी तो यह हो गए, दूसरी तरफ जॉनी बेर्स्टो, अब जॉनी बेर्स्टो आएंगे, या जेसन रॉय आएंगे, दोनों मेंसे कौन खेलने वाला, और तीसरे नमबर पर केन विलिंसन आएंगे या जॉनी बेर्स्टो आएंगे, तो यह देखना पड़ेगा, कि इन तीन बैट्समन आप कैसे खिला सकते हैं, जब मुहमन नभी मुझीबर एमान और राश्ट खान हो, तो मुहमन नभी को अगर आप बार भी बिठाते हैं, और राश्ट खान खेलेंगे, खेलेंगे, डेविड वर्नर खेलेंगे, खेलेंगे, तो दो इंटरनेशनल प्लियर तो आपके पके हैं वही या, तो इतनी अच्छी टीम बाए कर कि मेरा ख्याल है कोचिंग इसी टेंशन में पढ़ जाएगी कि किसको बिठाएं, किसको खिलाएं, बहुत उम्दा सेलेक्शन और सनराइजर ने हमेशा ये किया, ये वीवियस लक्षमन जैसा जो क्रिकेटर है, हालांकि अंडर रिटिड क्रिकेटर है, क्योंकि उस टाइम रहुल ड्राविट, टेंडूल करी, सहवा, गंगुली, पड़े नाम थे, लेकिन लक्षमन ये ही कहूंगा कि आज जैसे पुजा रहा है उस टाइम पे लक्षमन था और कमाल के किरकेट खिली वीवियस लक्षमन ने, बीवीवियस लक्षमन ने, अभी पतनी टीम के साथ है बेटिंग कोच है कि नहीं है, बरहाल टॉम मुडी भी इनके साथ रहे चुके हैं इस टीम के साथ, फिर दो प्लेयर तो आपके होगे डेविड वरनर और राशिद खान, तीसरा आप किसको खिलाने वाले हैं, या तो केन विलिमसन खिलेंगे या जेसन रॉय, मेरा ख्याल है अंदर यहां पर मुजीबर रिमान, जी हाँ, मैं मुजीबर रिमान को बार नहीं रखूँगा कभी और मुहमन नभी को अंदर नहीं रखूँगा, क्योंकि मुजीबर रिमान स्पिनर जो हैं, वो कमाल के हैं, और अगर हम नहीं भी खिलाते हैं मुजीबर रिमान और मुहम तो स्पिन एटेक की अगर तरफ देखा जाए तो यहां पर स्पिन एटेक भी बहुत मस्बूत है नवी भी गेंट डालते हैं मुझीब और एमान भी कमाल स्पिन कर लेते हैं राशवच खान तो वैसे दुनिया के नमबर वन स्पिनर हैं तो यहां पर हमें सुचित के साथ इं है और गेन गुमरी है तो गेन तो बैठ रहा है चिनाई की अंदर ओल रेड़ी तो देखना ही होगा कि कितने स्पिनर अब टीम में किलाते हैं राश्यद खान के साथ अब सुचे तायते हैं या शहबास नदीम आते हैं क्योंकि दो स्पिनर तो मिनीमम होंगे अब चलते हैं हम अपने ओल राउंडर्स की तरह विजे शंकर हमें ओल राउंडर्स में नदर आ सकते हैं जो के मेरा नहीं ख्याल है को इतने खास ओल राउंडर हैं महमबन नभी हमें ओल राउंडिंग में नदर आ सकते हैं और जेसन ओल्डर को नहीं बूला मैं ये भी कमाल के ओल राउंड को फिर आगे बात कीजए इनके मिडल ओर्डर की तो अब्दुल समध हमें मिडल ओर्डर में नजर आ जेंगे फिर हमें क्या कहते हैं केदार यादव नजर आ सकते हैं तो मिडल ओर्डर भी मुहमन नभी के साथ काफी इनका स्ट्रॉंग दिख रहा है और मुनीश पंडे तो ये चार खिलाड़ी जो हैं ये मिडल ओर्डर को बड़ी रीड की हटी की स्पोर्ट देने वाले हैं फिर फास्ट बॉलिंग की बात की जाए तो कौन से फास्ट बॉलर खिलने वाले हैं वह या संदीब शर्मा और उसके बाद आपके नतरंजन ये तो नतरंजन को खिलाएं हैं फिर बासिल थंपी और खलील एमद में मुकाबला जाएगा मेरा ख्याल मेरा वोट जाएगा खलील एमद को यार इतनी कमाल टीम है क्या आप निकालोगे क्या डालोगे जिसको निकालोगे उससे बराबर का प्लेयर आपके पास रिप्लेस्मेंट के लिए मुजूद है तो मेरा नहीं ख्याल है आप एल की कोई भी ऐसी टीम है जो कि इतनी मजबूत है तो मैं तो इस टीम का वैसे ही बोलूँगा के कमाल का दिवाना हो गया हो मैं इस टीम को देंके अभी तक चार वीडियोज बनाई है चार वीडियोज में मुझे ऐसी कोई टीम नहीं नज़ जवा ही है जिसने इतनी अच्छी बाइंग की है तो बहुत उमदा टीम है संराइजर और कहीं ना कहीं संराइजर जो है बड़ी बड़ी टीमों को नाकोचने चुवा देगी क्यूंकि कहां से बागोगे जब 101 के 11 ही मदश्बूत है यहाँ पर पांच नहीं मदश्बूत है यहां पे दो नी मजबूत है चार नी मजबूत है यहां 11 के 11 मजबूत है भाउ की तरफ चलें अगर हम तो संराइजर हैदराबाद हमें मिलता है 7 रुपए 6 रुपए सी पैसे 7 रुपए ही हो गया अप्रॉक्सिमेटली तो 6 रुपे 80 पैसे हमें यहां पे दिख रहा है और रॉयल चैलेंज बेंगलोर मैं जीत के भी क्या है 5 रुपे 40 पैसे तो रॉयल चैलेंज बेंगलोर को तो मैं आज इस दफ़ा लोग बड़ा कहा रहे हैं कि RCB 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 जीतेगी और यह पहली दफ़ा नहीं है हर दफ़ा ही लोगों का RCB कर रहा है मेरा ख्याल है RCB की जगह अगर आप RCB कप लगाने वाले हैं तो बेतर यही है कि आप संराइजर उसकी जगह चूस कर लें बहुत ही उम्दा टीम है और मैं तो भाया यह वीडियो के बाद का हमेशा ध्यान होना चाहिए बुक बनाने में क्योंके नौन कटिंग कभी कोई नहीं जीता मैच स्ट्रेटेजी के साथ थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट जब आप अकठा करते हैं और जैकपॉट की त्यारी आटोमेटिक बीच में हो जाती है जैकपॉट लोग कहते हैं जैकपॉट दे दो जाकपॉट दे दो जिस दिन आप ट्रेडिंग करेंगे ना जैकपॉट आपके हाथ आटोमेटिकली लगेगा भाईया मेरे आप एक जगा पच्छेस हजार प्लस हैं दूसरी जगा आप तीस हजार प्लस है अब एक टीम 10 पैसे आगई यह 15 पैसे आगई है तो आप पांच जार उडा दिया करें बीच में से एक तरफ 20 जार कर लिया यह तरफ 25 कर लिया दूसरी तरफ बड़ी जीत बन जाएगी आपकी तो कहीं यह चीज मत बूली जीगा ट्रेडिंग की क्योंकि साथ मैचों के अंदर नौन कटिंग मत चल गए बाप का माल है यह है तुम्हें कोई नहीं कुछ समझता कोई नहीं BCA से आई से आने वाला के आओ यार तुम बड़ा हार गे वे आओ इंडियन करिकेट टीम में हमें मुश्वरे दो के हम क्या करें ऐसा कुछ नहीं होने वाला यह खाबों की दुनिया से बाहर निकल ओ हकीकत की दुनिया में आ जो प्राफिट कमाओ थोड़ा थोड़ा वो थोड़े थोड़े के उपर जैकपॉट उपर वाला खुद ही दे देता है यह मेरा बैटिंग एक्सपिरियंस है भई मैं आपको वो शेयर कर रहा हूँ काफी लोगों को तकलीफ है मेरे से के भईया के यह क्यूं किया वो क्यूं किया यह क्या लड़कियों वाली बात है ना इनकी तो भईया तकलीफ देना मेरा काम है आपको दुश्मनों को तकलीफ वैसे ही तो देनी चाहिए तो तकलीफ मैं आपको देता रहूँगा आप जलते रहें मरते रहें सड़ते रहें यह वीडियो बनती है मेरे फॉलवर्स के लिए मेरे भाईयों के लिए जो के मेरे से प्यार करते हैं तो ये उनके लिए बनती है ये उनके लिए नहीं बनती है जो उन्होंने आके बाते चोदनी होती है तो बेतरी यही है कि मेरी वीडियो भी मत देखा करो पर एक बाप की उलाद हो तो मेरी वीडियो पूरी देखो के बैड़ के और बाते भी करोगे आके मुझे वटसैप पे भी बाते करोगे, मुझे यूटिउब पे भी बाते करोगे, मुझे टेलिगराम पे भी करोगे. एक बापके बनो ना मेरी वीडियो मत देखा करो पहले पूरी वीडियो सुनेंगे, उसके अंदर से خामियां ढुञेंगे. और फिर बाते चोदेंगे मनलब के बाते चोदेंगे से कभी बच्चे पैदा नहीं हुए भाया ये याद रखना विडियो मत देखा करो एक बाप की उलाद हो तो और जो मेरे फॉल्वर्वर्द हैं ये विडियो उनके लिए खास तौर पर मैं बनाता हूं क्योंके प्यार का जो चैनल है ना दुनिया में उससे बड़ा कोई ब्राडकास चैनल नहीं है तो भाया ये थी हमारी खुबसूरत तरीन टीम इस IPL की सनराइजर हैदराबाद आज इनका मैच है केके आर के साथ और केके आर जो है वो भी एक बड़ी अच्छी स्पिन की टीम है अगली वीडियो उनके उपर है केके आर क्या करने वाली है मेरी बिलकुल प्रेडिक्शन ये नहीं है के केके आर जीतेगी या आज सनराइजर जीतेगी ये बता रहा हूं कि इन दा लॉंग रन 14 मैचों में मुझे सनराइजर उपर जाता नदर आता है हो सकता है सनराइजर पहला मैच हार जे सही है और उसके बाद जीतना शुरू कर दे तो उसको प्रेडिक्शन मत मान के आप चल लिए इगा आज कि यार भाई को तो बड़ी पसंद है हो सकता है जीत भी जाए पहला मैच तो इसको बिलकुल भी ये लॉंग रन के लिए मैं वीडियो बना रहा हूं बाकि शॉट टम के लिए आपके लिए सब के लिए सर्प्राइज देने वाला हूं हान जी वो अगली वीडियो मैं बताँगा कि वो सप्राइज किया है चलता हूं भाईयो के के आर की वीडियो मैं मिलते हैं खुदा आफिस